हेलो kitchen Mummy Da में आप सभी का स्वागत। तो अब बस आठ रोटी बनाती हूँ, आटा बचता है ना जो, उसी का हम बनाएंगे। बहुत ही मज़े का स्नैक है, नाश्ता बोलो पकौड़ा बोलो जो बोल दो आप। आप देख सकते हैं कितना यम्मी दिख रहा है, कितना टेम्पटिंग, कलर भी कितना मस्त है, उतनी क्रंची बना था। तो अब ये देखिए, मैं अगर प्लेट में कितना, अगर आपको इसको मैं ओपन करके दिखाऊं तो भी ये बहुत ही मज़े का दिख रहा था, बहुत ही लजीज, बहुत ही टेम्पटिंग और स्वादिष्ट। तो ये देखिए अंदर भी अगर आपको मैं तोड़ के दिखा रही हूँ, कितने अच्छे से स्टफिंग भी दिख रहे हैं प्रॉपर। तो चलिए आज अब बना रहे थे ये recipe फिर से नए recipe के साथ और घर के ही सामानों से। तो बस ये मैंने एक बाउल है, इसमें थोड़े से मतलब थोड़ा क्या 4-5 मीडियम साइज़ के आलू ले रही हूँ। एंड then इसमें तो ज़्यादा तामझाम नहीं, थोड़े मसाले, हरी मिर्च जैसे हुआ, थोड़ी सी हल्दी डाल दे रही हूँ, साथ में थोड़े से garam masala, dhaniya powder और chaat masala तो ज़रूर पड़ेगा भाई। chaat masala और भुना जीरा बनेगा तभी तो टेस्ट आएगा। तो बस वो डाल दिया और नमक डाल दिया। इसे अच्छे से फोक से या हाथ से या मैशर, जिससे आपको मैश करना है मैश कर सकते हो, ऐसा नहीं कि आपको फोक से ही मैश करना है। तो बस इसे अच्छे से मैंने मैश कर लिया है, आप देख सकते हैं प्रॉपर अच्छे से मैश हो गया। अब एक स्लरी तैयार करते हैं, उसमें ज़्यादा कुछ नहीं, ये गेहूँ का ही आटा का स्लरी तैयार करेंगे। मैं गेहूँ का आटा डाल दिए, ले रही हूँ मैं 2 से 3 टेबल स्पून ऑर्गेनो डाल दे रही हूँ, चिली फ्लेक्स डाल दे रही हूँ और नमक डाल के पानी की हेल्प से इसे एक घोल तैयार कर लेंगे। जैसे हम घोल तैयार करते हैं नॉर्मल एक स्लरी, उसी तरह इसे तैयार कर ले रहे हैं। तो बस इसे अच्छे से थोड़ा थोड़ा पानी डाल के करेंगे, नहीं तो लिक्विड ही हो जाएगा ज़्यादा। तो बस इसे मैं थोड़ा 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 पानी डाल के अच्छे से तैयार कर रही हूँ। तो ये देख सकते हैं आप अच्छे से तैयार हो गए। अब आटा जो बचे हुए रात के जैसे होते हैं ना आटा, वो ले रही हूँ और इसमें से थोड़ी एक छोटी सी बाइट ले रही हूँ, मतलब एक लोई कितना, और थोड़ा सा अच्छे से सॉफ्ट कर दे रही हूँ। एंड then इसके बाद थोड़े से मैंने आटा डस्ट कर दे रही हूँ ताकि रोल करने में हमें ईजी रहे। तो बस इसे मैंने अच्छे से आटा डस्ट करके इसे ना हमें रोल करना है। और हाँ, शेप का टेंशन मतलब आड़ा टेढ़ा कैसे भी बनेगा क्योंकि हमें कट करना ही है। तो मैंने इसे शेप ना देके ट्राई किया कि लंबा शेप में आ जाए। तो बस ये देखिए ऐसे मैंने लंबे शेप में किया। अब साइड का जो थोड़ा बहुत टेढ़ा मेढ़ा है ना, उसे मैं कट करके निकाल ले रही हूँ नाइफ़ की हेल्प से। आप भी ऐसे कर सकते हो, शेप ज़रूरी नहीं है राउंड ही शेप चाहिए, हमें राउंड नहीं ऐसे चाहिए था। तो मैंने कोशिश किया कि ऐसे बने तो ज़्यादा कटिंग ना निकले। तो बस अब इस पर मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा पिज़्ज़ा, अरे सॉरी केचप डाल रही हूँ, tomato ketchup. और इसे अच्छे से हम स्प्रेड कर देंगे पूरे रोटियों पे। ये अच्छे से स्प्रेड हो गए। एंड then इसके ऊपर हम लगाएंगे जो हमने आलू की स्टफिंग तैयार किए थे ना मसाले वाले, वो डाल देंगे और इसे भी अच्छे से स्प्रेड कर देंगे इवनली। और हाँ, ये देखना है कि अच्छे से इवनली गुठलियाँ ज़्यादा ना रहे, गुट्ठी ज़्यादा रहेगा तो प्रॉब्लम है। तो इसे मैं थोड़ा एक दो गुट्ठी ले चलेगा, ज़्यादा होना है। Then इसे अच्छे से स्प्रेड करें इवनली। Then इसे हम फोल्ड कर देंगे। मैं ट्रिपल फोल्ड डाल रही हूँ, अगर आपको और फोल्ड करना है कर सकते हो, और फट रहा है कोई नहीं, अंदर गिर जा रहा है इसलिए।
जाएगा। तो मैंने ट्रिपल फोल्ड कर दे रही हूँ। इसे अच्छे से स्प्रेड कर दें और इसे अच्छे से हम इवनली उठाएंगे। और हाँ, बिल्कुल टेंशन नहीं है, अच्छे से उठ जाएगा, फटने का भी टेंशन नहीं है। तो बस अब हम एक नाइफ़ लेते हैं और हाँ, नाइफ़ में हमें क्या करना है, ऑयल, क्योंकि स्टिक ना हो इसलिए तो मैंने थोड़ा सा ऑयल नाइफ़ पे ग्रीस कर दिया है। एंड then इसे अब कट करेंगे तो ये ईजिली कट होगा और नाइफ़ में स्टिक भी नहीं होगा। आप देख सकते हैं कितना ईजिली निकल रहा है, कट भी हो रहा है और नाइफ़ पर स्टिक भी नहीं हो रहा है। तो बस ये अच्छे से कट भी, और आप पीस उठा के दिखाऊँ, देखिए आलू भी अच्छे से दिख रहे, रोटी की लेयर भी दिख रही है। तो बस इसी तरह मैंने सारे लेयर्स को उठा के एक प्लेट में रख ली है, क्योंकि अभी हमें छानना भी है। और छानना कैसे है उसके लिए कुछ नहीं बाबा, टेंशन ना लो। बस इसे वो हमने जो स्लरी तैयार किया था ना उसमें डालना है, लेकिन पहले तेल रख देते हैं गर्म होने के लिए। टाइम सेविंग भी होगी ना, तेल गर्म होता रहेगा, हम स्लरी में इसे डिप भी कर लेंगे तब तक में। तो बस इसे तेल रख दिया मैंने गर्म होने के लिए। अब एक पीस लेंगे, इसे अच्छे से डिप कर देंगे हम और ये आटा की स्लरी में। एंड then इसे ऑयल गर्म हो चुका है तो इसमें हम एक एक करके ऐसे डालेंगे और फ्लेम मीडियम रहेगा अच्छे, और स्टिक होने का टेंशन नहीं है। देखिए ये जब हो जाएगा तो बबल्स स्लो होने लगेंगे, जो बड़े बड़े बबल्स थे वो छोटे हो जाएंगे, तो समझ लो हम इसे उल्टा पलटा कर सकते हैं। तो बस ये देखिए नीचे अच्छी सी कलर भी आ रही है, गोल्डन कलर, और जल काफ़ी यम्मी भी दिख रहा है। और ये रियल मैंने बड़ी क्रंची भी बनी थी, ऐसे नहीं कि दिख ही रहा है, बड़े क्रंची थे, बहुत ही मज़े के थे। तो बस इसे अच्छे से मैंने दोनों साइड अच्छे से कुक कर लिया, बट हाँ फ्लेम मीडियम रहना चाहिए, हाई फ्लेम पे बिल्कुल नहीं, और एकदम लो भी करोगे तो भी अच्छे नहीं, लो मीडियम फ्लेम करोगे चलेगा, लेकिन एकदम लो नहीं। तो बस अगर लो एकदम लो करोगे तो वो नरम नरम बनेगा, इसलिए मीडियम लो पर क्रंची बनाना है। Then इसे हम निकाल लेते हैं प्लेट में। और आप देख सकते हैं कितना सुनहरा कलर है, कितना गोल्डन कलर दिख रहा है ना, और उतना ही मज़े का। और ये देख सकते हैं कितना मज़े का दिख रहा है, क्रंची भी उतनी अच्छी बनी थी। इसे हम निकाल लेते हैं प्लेट में और सर्व करते हैं। आप इसे चाय के साथ भी खा सकते हो, चटनी के साथ भी खा सकते हो, केचप के साथ भी खा सकते हो, किसी के भी साथ खा सकते हो, या गेस्ट है उन्हें फटाक से बना के ये नाश्ता दे सकते हो। और इसकी स्टफिंग आप देखेंगे तो बड़े लजीज बन रहे थे और ज़्यादा अंदर लेयर भी नहीं था आटे का, आप देख सकते होंगे। तो उम्मीद करती हूँ ज़रूर आप ये recipe ट्राई करेंगे और मुझे बताएंगे आपको ये recipe कैसी लगी। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट recipe के, तब तक के लिए खाओ पियो मज़े करो, मिलते हैं नेक्स्ट recipe के, बाय बाय। और हाँ, recipe पूरा देख के कमेंट्स बताएं कैसे लगा। स्किप करोगे तो recipe रॉन्ग हो सकता है आपसे। तो बाय बाय, स्टे ट्यून।